नमस्कार, आज इस वीडियो में हम class 12 की पुस्तक अंतरा की कविता एक, जो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, देवसेना के गीत के बारे में पढ़ेंगे। जो ये कविता है देवसेना के गीत, यह गीत जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक स्कंदगुप्त से लिया गया है। इस नाटक की नायिका जो है वो देवसेना है। और थोड़ा सा मैं देवसेना का इंट्रोडक्शन दे देती हूँ, थोड़ा सा परिचय दे देती हूँ कि वह मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन थी। आर्यावर्त पर हुणों का आक्रमण हुआ और बंधु वर्मा सहित परिवार के अन्य लोग वीरगति को प्राप्त हुए। यानी जो देवसेना के परिवार के सभी लोग थे वो युद्ध में मारे गए। अब जो देवसेना थी उसने भाई के स्वप्नों को साकार करने के लिए राष्ट्रीय सेवा का व्रत ले लिया और जीवन में देवसेना स्कंदगुप्त को पाना चाहती थी, पर उस समय स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया के स्वप्न में खोए हुए थे। यानी जो देवसेना थी वो स्कंदगुप्त को पसंद करती थी, लेकिन स्कंदगुप्त किसी और को पसंद करते थे, जिसकी वजह से देवसेना को स्कंदगुप्त ना मिल पाए। हाँ, जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहते थे, किंतु तब तक देवसेना वृद्ध पर्णदत्त के साथ आश्रम में गाना गाकर भीख मांगने लगती है। और जब स्कंदगुप्त के अनुनय विनय करने के बाद भी वह तैयार नहीं होती, वो उनको मना कर देती है और अपनी भावनाओं को अपने इन गीतों के माध्यम से व्यक्त करती है, जिसमें हमें देवसेना के गीत के माध्यम से उनकी पूरी स्टोरी पता या चलती है। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के इस कविता के पहले पद की ओर बढ़ते हैं। और छात्रों, सबसे पहले मैं ये बोलूँगी, आपको यहाँ पे रिटर्न में नोट्स तो मिलते हैं, साथ ही साथ आप अपने हैंड रिटर्न भी नोट्स बनाइए, ताकि कल को आपको रिवीजन के लिए कुछ चाहिए हो तो आपके पास एक प्रॉपर नोट्स हो जिसमें आपकी लैंग्वेज में लिखा हुआ हो। जिससे क्या होता है, अपने लैंग्वेज में, अपनी शॉर्ट भाषा में लिखा हुआ आपको ज़्यादा जल्दी समझ आएगा और आप जल्दी से उसको मेमोराइज कर पाएंगे कि क्या पढ़ा था। साथ ही साथ पीडीएफ तो आपको मिलेगा ही, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड करके आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये पहला पद कुछ इस प्रकार है कि आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। तो पद की व्याख्या करने से पहले सबसे पहले मैं आपको इसके कठिन शब्दों के अर्थ बताऊंगी। साथ ही साथ आपको पद अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि पद में जो जयशंकर प्रसाद जी है या जो कवि है वो क्या कहना चाह रहा है। आपको एक एक शब्द का मतलब मालूम होना चाहिए, साथ ही साथ उस पंक्ति के भावार्थ का भी ज्ञात होना जरूरी है। तो आहा, आहा का मतलब यहाँ जो देवसेना है वो दुख भरी आहा उनके मुख से निकल गई है, और वेदना का मतलब है यहाँ दुख, मिली विदाई। विदाई यानी विदा हो रहा है। मैंने भ्रमवश जीवन संचित, और देवसेना कहती है कि मैंने भ्रमवश जीवन संचित। सबसे पहले हम इसके प्रसंग को जान लेंगे कि प्रस्तुत काव्यांश जयशंकर प्रसाद के नाटक स्कंदगुप्त से अवतरित देवसेना के गीत से लिया गया है। देवसेना मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है। जीवन के प्रारंभिक भाग में देवसेना को स्कंदगुप्त की चाह थी, पर तब स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया के स्वप्न देखते थे। ये सब स्टार्टिंग में मैं बता चुकी हूँ, सिर्फ पहले पद में आपको बता रही हूँ कि प्रसंग किस तरह से लिखना है। जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहते हैं, पर तब देवसेना तैयार नहीं होती और आजीवन कुंवारा रहने का व्रत ले लेती है। तभी देवसेना यह गीत गाती है, यानी अपने दुख को वो व्यक्त कर रही है। तो आह वेदना मिली विदाई, और देवसेना स्वयं कहती है कि जीवन की इस सांध्य वेला में आज मैं जीवन के भावी सुख, आशा और आकांक्षा से वेदनापूर्ण विदाई लेती हूँ, कि मेरे जीवन के जो दुख थे उन सब दुखों से अब मैं विदाई लेना चाहती हूँ। मैंने भ्रमवश जीवन संचित, और आगे चल के वो कहती है कि मैंने भ्रम में पढ़कर जीवन भर स्कंदगुप्त के प्रेम की प्रतीक्षा की और उनसे प्रेम किया, जबकि वो मुझसे प्रेम नहीं करते थे। संचित यानी संचित करना, उसको पालना, उसको पोसना, एक तरीके से उसको अपने अंदर बसा कर रखना, और सारी एकत्रित अभिलाषा रूपी भिक्षा को लुटा दिया और मधुकरियों की भीख लुटाई। मधुकरियों का मतलब यहाँ पर है पके हुए अन्न की भिक्षा। पके हुए अन्न की भिक्षा की जो भी उसके अंदर उसके मन में संचित था वो सब कुछ अभिलाषाएं जो थी वो भिक्षा के रूप में लुटा दिया और जीवन भर की आकांक्षाओं को की पूंजी को वो संजोकर ना रख पाई, वो बचा नहीं पाई। जो भी उसकी इच्छाएं अभिलाषाएं थी वो सब कुछ उसने त्याग दी। लुटाने का मतलब त्याग दी। छल छल थे संध्या के श्रमकण, और संध्या यानी शाम, छल छल यानी छलकना, श्रमकण यानी श्रम के कारण उत्पन्न पसीना। और आगे वो कहती हैं कि अब देवसेना की आंखों से अश्रुपात हो रहा है, कि आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण, और अपने जीवन को याद करके उसकी आंखों से जो है आंसू बह रहे हैं। जीवन के सांध्य वेला में, यानी अब जब जीवन के अंतिम मोड़ आ चुका है, अब जीवन का अंतिम पड़ाव आ चुका है और श्रम करने से उत्पन्न जो पसीने की बूंदें हैं, जो आंसू की तरह हर क्षण उनकी आंखों से गिरती जा रही है। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। नीरवता यानी खामोशी, अनंत अर्थात अंतहीन, और वह जीवन भर जिस सुख की कामना करती रही वह उसे प्राप्त ना हो सका। उसे आंसुओं के अतिरिक्त कुछ ना मिला। उसका पूरा जीवन संघर्ष करते हुए व्यतीत हो गया। अब तक वह चुपचाप वेदना को सहन करती चली आई है। उसकी जीवन या मेरी यात्रा यानी उसके अभी तक जो स्ट्रगल लाइफ है, जो भी उसकी यात्रा थी, नीरवता अनंत अंगड़ाई, और जो खामोशी थी वो अंगड़ाई लेती थी। ऐसी अंगड़ाई जो कभी खत्म ही नहीं होगी, यानी वो चलती चली जा रही है, चलती चली जा रही है। उसके जीवन में दुख के बाद दुख, दुख के बाद दुख, सुख आने का नाम नहीं ले रहा। और जब संध्या का समय आ चुका है, यानी जब वो जीवन के अंतिम पड़ाव पर पहुंच चुकी है, तो ऐसे में ऐसी अभिलाषा का पूरा होना व्यर्थ है। तो आशा करती हूँ पहला पद आपको अच्छे से समझ आया होगा। इसकी विशेषता की ओर बढ़ते हैं। आह वेदना मिली विदाई पंक्ति देवसेना के आंतरिक वेदना को इंगित करती है। मैंने शुरू में बताया आह मतलब यानी वो उसके दुख को प्रकट करती है। वह जीवन के अंतिम भाग में इससे विदाई लेना चाहती है और जो उसकी अभिलाषाएं थी, इच्छाएं थी, वो सबको विदा कर देना चाहती है। दूसरा, आंसू से गिरते में उपमा अलंकार है, मधुकरियों की भीख में रूपक अलंकार है, छल छल में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, नीरवता का मानवीकरण किया गया है, तत्सम शब्द बहुला भाषा का प्रयोग किया गया है, भाषा में चित्रात्मकता है, संगीतात्मकता का गुण है, प्रसाद गुण का समावेश है, अनंत और अंगड़ाई में अनुप्रास अलंकार है, वियोग श्रृंगार तथा करुण रस है और स्मृति बिंदु यानी वही चित्रात्मकता देखते ही बन पड़ती है। दूसरा पद है, श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनिंदी श्रुति में किसने यह विहाग की तान उठाई। यानी यहाँ पे श्रमिक का मतलब है परिश्रम करके थका हुआ, यानी किसी ने कोई परिश्रम किया और वो थक चुका है और वो स्वप्नों में जा चुका है और उनके मधुमाया में वो खो चुका है। यानी कोई व्यक्ति है जिस प्रकार बहुत ज़्यादा थकने के बाद, परिश्रम करने के बाद थक जाता है और वो गहरी निंद्रा में खो जाता है और उसके मधुमाया में वो खो जाता है, उसको वो अच्छा प्रतीत होता है कि इसके माध्यम से वो कहना चाहती है कि जीवन के अंतिम पड़ाव पर स्कंदगुप्त का प्रणय निवेदन उसे इस प्रकार प्रतीत होता है जैसे कोई पथिक थक कर पेड़ की छाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, गहन यानी गहरे जंगलों के पेड़ों की छाया में विश्राम कर रहा हो। पथिक उनिंदी श्रुति में किसने, यानी पथिक यानी यात्री, उस यात्री उसे उनिंदी यानी गहरी नींद की दशा में कोई मधुर राग पड़ जाए और यह विहाग की तान उठाई। विहाग उसे कहा जाता है ऐसा राग जो रात ही रात को गाया जाता है, कि जब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे मानो कोई श्रमिक करके जो यात्री है बहुत ज़्यादा थक चुका है और गहरे जंगलों के बीच में पेड़ों की छाया में सो रहा है, गहरी नींद ले रहा है और उस दौरान किसी ने रात के समय गाए जाने वाले राग को छेड़ दिया है। यानी देवसेना को स्कंदगुप्त का प्रणय निवेदन भी ऐसा ही विहाग राग के समान प्रतीत हो रहा है, यानी वो उससे आगे बढ़ चुकी है, उन चीज़ों को पीछे छोड़ चुकी है और अब उम्र के इस पड़ाव पे इस तरह का प्रणय निवेदन उसको कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है। और भाव यह है कि जीवन भर संघर्ष करती रही देवसेना, सुख की आकांक्षा के मीठे सपने देखती रही, पर वो उस समय उसको नहीं मिले। अब वो थक गई है, उनसे निराश हो गई, उन सबसे विदाई लेना चाहती है, तो उसको कोई गीत सुनाई दे रहा है और वो चाहकर भी उस तक नहीं पहुंच पा रहा है। लगी सतृष्ण डीठ थी सबकी, सतृष्ण यानी तृष्णा भरी, लालच से भरी, रही बचाए फिरती कब की, मेरी आशा आह बावली तूने खो दी सकल कमाई। और आगे फिर देवसेना कहती है कि मेरी यौवनावस्था में तो सबकी तृष्ण भरी प्यासी नजरें मुझ पर लगी रहती थी और मैं स्वयं को कब तक उनसे बचाकर रखती। अपने भरपूर प्रयास के बावजूद मैंने अपने जीवन की जो सारी कमाई थी वो सब गवा दी, यानी मैं उन सभी की रक्षा नहीं कर पाई। तब वह केवल स्कंदगुप्त के प्रेम के सपने देखती थी और स्वयं को अन्य की नज़रों से बचाने का प्रयास करती रहती थी। इस प्रकार देवसेना अपना समस्त यौवन काल जो थी वो गवा चुकी थी। और अब वो कहती है कि मैं अपनी पागल आशा के कारण, यानी वो अपनी आशा को पागल कह रही है, और उसकी आशा क्या थी, स्कंदगुप्त को पाने की, प्रेम करने की आशा थी। और वो कहती है कि मैंने अपनी पागल आशा के कारण अपनी जीवन भर की पूंजी, अपनी कमाई को बचा नहीं सकी। यानी जो मेरे पास प्रपोजल्स आ रहे थे, जो मेरे पास मुझे मिल रहा था, मैंने उसकी कदर नहीं की और मैं स्कंदगुप्त के पीछे पागल हुई जा रही थी। मुझे प्रेम के बदले प्रेम और सुख के बदले सुख प्राप्त ना हो सका। तो ये जो पद बहुत आसान है, अगर एक बार उनके अर्थ आपको और भावार्थ क्लियर हो गए तो आपको ये बहुत आसानी से अगर पेपर में आ जाए तो आप उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। तो इसकी विशेषता की ओर बढ़ते हैं। पहली है इन पंक्तियों में देवसेना की वेदना और अंतर्द्वंद्व को साकार की चित्रात्मक शैली है, प्रतीकात्मकता का समावेश है, स्वप्न तथा का मानवीकरण किया गया है, श्रमित स्वप्न में अनुप्रास अलंकार है, भाषा में चित्रात्मकता का गुण है, भाषा में संगीतात्मकता व प्रवाहमयता है, तत्सम प्रधान खड़ी बोली है, वियोग श्रृंगार और करुण रस का समावेश यहाँ दिखाई देता है। तीसरी पंक्ति कुछ इस प्रकार है कि चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज दुर्बल पदबल पर उससे हारी होड़ लगाई। यानी यहाँ पे बात की जा रही है कि जब वही बात है कि स्कंदगुप्त को पसंद करती थी और उसके बाद प्रणय निवेदन आया, फिर उसने उसको ठुकरा दिया। तो जब उसको स्कंदगुप्त नहीं मिला तो उसका परिवार जो था ख़त्म हो चुका था और राष्ट्रीय सेवा जो देवसेना थी वो राष्ट्रीय सेवा में घुस चुकी थी। फिर वो आगे कहती है कि चढ़कर मेरे जीवन पथ पर, कि देवसेना स्वयं से कहती है कि मेरे जीवन रूपी रथ पर, कि चढ़कर मेरे जीवन रथ पर, कि मेरे जीवन रूपी रथ पर सवार होकर प्रलय चल रहा अपने पथ पर। प्रलय कहा जाता है जीवन की विषम परिस्थितियाँ, यानी ऐसी परिस्थितियाँ जो आपके अकॉर्डिंग नहीं है, जिसमें आप कंफर्टेबल नहीं हो। और जो देवसेना है उसके जीवन रूपी रथ पर सवार होकर प्रलय अपने रास्ते पर चल रहा था, कि प्रलय चल रहा था अपने पथ पर, अपने रास्ते पर चल रहा था।
मैंने निज और मैंने हमेशा दुर्बल पद बल पर और मैंने हमेशा अपने कमजोर पैरों के बल पर उससे हारी होड़ लगाई कि मुझे पता है मेरी हार सुनिश्चित है, फिर भी मैंने उससे हारी होड़ यानी विरोधाभास अलंकार है और मैंने उसके साथ कंपटीशन किया, प्रतिस्पर्धा की, जबकि मुझे पता था कि मेरी हार जो है सुनिश्चित है, मैं हारूंगी ही हारूंगी। मैं अब तक हार की निश्चितता के बावजूद इस प्रलय से लोहा लेती रही। मैंने कमजोर होने के बावजूद इस भारी विषम परिस्थिति से होड़ लगाई है। आगे वो कहती है लौटा लो ये अपनी थाती। फिर वो स्कंदगुप्त से अप्रत्यक्ष रूप से कहती है कि लौटा लो अपनी ये थाती। थाती अर्थात उत्तराधिकारी, यानी ये जो तुम्हारी धरोहर है, यानी, यानी जो तुम प्रेम प्रस्ताव मेरे पास लेकर आए हो, तुम इसे ले जाओ, मेरी करुणा हा हा खाती। और क्योंकि अब मैं इसको और नहीं संभाल पाऊंगी, अब मेरे में इतना कैपेसिटी नहीं है, इतना स्टेमिना नहीं है, मेरे में इतनी क्षमता नहीं है कि अब मैं इसे एक्सेप्ट करूँ और इसे संभाल सकूँ, यानी जब मुझे इसकी ज़रूरत थी तब ये मुझे नहीं मिला। और विश्व ना सम-, संभलेगी ये मुझसे, और कि विश्व से, संसार से वो कह रही है कि अब मैं इसको और ज़्यादा नहीं संभाल पाऊंगी, अब मेरी करुणा मुझे कमज़ोर बना रही है, इससे मन की लाज गवाई। और आगे वो कहती है कि इसी प्रेम के कारण मैं अपने मन की लाज तक को गवा बैठी हूँ। और भाव ये है कि देवसेना जीवन संघर्ष से निराश हो चुकी है, कि सारी उम्र उसने जीवन संघर्ष किया है और अब वो संघर्ष करते करते निराश हो चुकी है, हताश हो चुकी है, वो थक चुकी है, अब इसके लिए और ज़्यादा क्षमता उसमें नहीं है। अब तो प्रलय स्वयं देवसेना के जीवन रथ पर सवार है और जो विषम परिस्थितियाँ वो तो अब ऐसे लग रहा है कि वो देवसेना के साथ ही है, कि सदैव उसके साथ जो वो चाहती है उसका उल्टा ही होना है। अब तक वह अपनी दुर्बलता को हारने की निश्चितता के बावजूद प्रलय से लोहा लेती रही है। उसका पूरा जीवन इसी संघर्ष में बीत गया और जीवन के अंतिम काल में अब वह इस वेदना को और देर तक संभालने में समा-, समर-, असमर्थ है, वो समर्थ नहीं है। तो इसकी विशेषता कुछ इस प्रकार है। इस काव्यांश में देवसेना की मनःस्थिति का यथार्थ अंकन हुआ है। जीवन रथ में रूपक अलंकार है। पथ पर हारी होड़ और लौटालों में अनुप्रास अलंकार की छटा देखते ही बनती है। प्रलय चल रहा अपने पथ पर में प्रलय का मानवीकरण है। निराशा और वेदना का मार्मिक चित्रण हुआ है। भाषा में गंभीरता के बावजूद प्रवाहमयता का गुण विद्यमान है और संगीतात्मकता का समावेश है। तो छात्रों, इस तरीके से ये जो देवसेना के गीत है और उसके तीनों पद यहाँ समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। उसके बाद भी कोई डाउट हो तो आप प्रश्न जरूर पूछिए। अब हम बिना किसी देरी के इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की ओर बढ़। पहला प्रश्न है कि मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुर मधुकरियों की भीख लुटाई, पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। तो प्रस्तुत पंक्ति में जो देवसेना की वेदना का परिचय हमें यहाँ मिलता है, वह स्कंदगुप्त से प्रेम कर बैठती है, परंतु स्कंदगुप्त के हृदय में उसके लिए कोई स्थान नहीं है क्योंकि वो किसी और से प्रेम करते हैं। और जब देवसेना को उसके बारे में पता चलता है तो उसको बहुत दुख होता है। वह स्कंदगुप्त को छोड़कर चली जाती है और उन्हीं बीते हुए पलों को याद करके वह कह उठती है कि मैंने प्रेम के भ्रम में अपनी जीवन भर की अभिलाषाओं को भिक्षा के रूप में लुटा दिया, यानी अब उसके पास कोई अभिलाषा नहीं है, ठीक है। अब मेरे पास अभिलाषा जब बची ही नहीं है और अभिलाषाओं के होने से मनुष्य के जीवन में उत्साह और प्रेम का संचार होता है, और जब उसके पास वो शेष ही नहीं बची है तो इसका जीवन जो था भ्रम में वो जी रही थी कि वो स्कंदगुप्त से प्रेम करती है और ये उसके जीवन का भ्रम था, और जब उसे सच्चाई का पता चला तो उसने अपनी सारी अभिलाषाओं को त्याग दिया। प्रश्न दो है, कवि ने आशा को बावली क्यों कहा है? तो आशा जो होती है बहुत स्ट्रांग होती है। एक आशा की किरण ही इंसान को कुछ करने के लिए मोटिवेट करती है, वहीं अगर वो ज़्यादा कंट्रोल में ना हो तो वो इंसान को बावला भी कर देती है। और प्रेम में तो आशा बहुत अधिक बावली होती है, जिसे प्रेम करता है उसके प्रति हजारों सपने बुनता है, फिर उसका प्रेमी उसे प्रेम करे या ना करे, वह आशा के सहारे सपनों में तैरता रहता है। यही कारण है कि जो आशा है वो बावली होती है। प्रश्न तीन है, मैंने निज दुर्बल होड़ लगाई। इन पंक्तियों में दुर्बल पदबल और हारी होड़ में निहित व्यंग्य स्पष्ट करना है कि इनके अंदर क्या कटाक्ष छिपा हुआ है। दुर्बलता का मतलब है दुर्बल पदबल, यानी जो उसके पद है बहुत दुर्बल है, यानी जो देवसेना का बल है उसको उनकी सीमा का ज्ञान है, उसको पता है कि उसके अंदर कितना बल है और वो कितनी दुर्बल है। इसके बाद भी वह अपने भाग्य से लड़ रही है, ये नहीं वो हारी नहीं है, वो निराश होकर बैठ नहीं गई है, वो फिर भी लड़ रही है। और होड़ लगाई पंक्ति में निहित व्यंजना देवसेना की लगन को दर्शाता है कि उसको मालूम है कि वो लड़ नहीं सकती, उसको मालूम है कि उसकी हार सुनिश्चित है, उसके बावजूद भी वो लड़ रही है। देवसेना भली प्रकार से जानती है कि प्रेम में उसे हार ही प्राप्त होगी, लेकिन उसके बाद भी पूरी लगन के साथ हार का सामना करती है और वो हार नहीं मानती। अगला प्रश्न है काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए, जिसमें पहला है श्रमित स्वप्न की मधुमाया तान उठाई, यानी इस काव्यांश की विशेषता है कि इसमें स्मृति बिंब बिखरा पड़ा है और जो देवसेना है वो यादों में डूबी हुई है। उसे वो दिन याद आ जाते हैं जब वो प्रेम को पाना चाहती थी और उसके लिए प्रयास कर रही थी, परंतु वो असफल रही। अब उसे अचानक उसी प्रेम का स्वर सुनाई पड़ रहा है, यानी जब उसको प्रेम की अभिलाषा थी तब वो उसको मिला नहीं, अब वो उनको भूल चुकी है, सब कुछ वो भीख में दे चुकी है, तो अब उसको वो स्वर सुनाई पड़ रहा है और उसे ये चौंका देता है। विहाग राग का उल्लेख यहाँ किया गया है और ये ऐसा राग है जो आधी रात में गाया जाता है। स्वप्न को कवि ने श्रम रूप में कहकर गहरी व्यंजना व्यक्त की है। स्वप्न को मानवीय रूप में दर्शाया गया है। गहन विपिन एवं तरु छाया में समास शब्द है। इन पंक्तियों के मध्य देवसेना की असीम वेदना स्पष्ट रूप से दिखती है। अगला है लौटा लो लाज गवाई। इस काव्यांश की विशेषता है कि इसमें देवसेना की निराशा से युक्त हतोत्साहित मनोस्थिति का पता चलता है। स्कंदगुप्त का प्रेम वेदना बनकर उसे प्रताड़ित कर रहा है। हा हा शब्द पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण है। अंतिम प्रश्न है, देवसेना की हार या निराश के क्या कारण है? तो सम्राट स्कंदगुप्त से राजकुमारी देवसेना प्रेम करती थी। उसे अपने प्रेम को पाने के लिए बहुत प्रयास किए, परंतु उसे पाने में उसके सारे प्रयास जो थे असफल सिद्ध हुए।
यह उसके लिए घोर निराशा का कारण था। वह इस संसार में बंधु बांधवों रहित हो गई थी। पिता पहले ही मृत्यु की गोद में समा चुके थे तथा भाई के युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुआ था। वह दर दर भिक्षा मांगकर गुजारा कर रही थी। उसे प्रेम का ही सहारा था, परंतु उसे वो भी स्वीकार नहीं मिला। तो यहाँ पे उसके जीवन में निराशा ही निराशा है। तो ये सारे उसके कारण हैं। तो इस तरीके से कविता और इसके प्रश्न उत्तर यहाँ समाप्त होते हैं। यही कहना चाहूँगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे आने वाले नोटिफिकेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।